सरकार के पास ज़ोगों के जो अधिकार रन करने का अधिकार नहीं है, वो अधिकारों को भी अधिकार आ जाता है और जिसके दिये समिधान के आर्टिकल 32 में प्रोटेक्शन दिया गया है संद्रक्शन दिया गया है, जो दो धाई हजार साल तक हमारे लोगों के पास अधिकार नहीं थे, वो अधिकार बाहल किये गये और उसकी वज़े से, एक बहुत बड़ा पड़ा लिखा वर्ग समाज में पैदा हुआ, शडूर कास्ट में, शडूर ट्राइब में, बैकवर क्लास में, माइनॉरिटी में यह जो पड़े लिखे लोग निर्मान हुए, बड़ी संख्या में सारे देश भर में निर्मान हुए, लगवग दो करोड़ नौकरिया है Central Government, State Government, Local Self Government, Autonomous Bodies, ऐसे बहुत सारे डिपार्टमेंट है, भारत सरकार के, राज्य सरकार के, Autonomous Bodies के, Local Self Government के तो इसमें दो करोड़ नौकरिया है, अगर हम 50% नौकरियों की बात करें, तो इसमें एक करोड़ नौकरिया, A, C, S, T, O, B, C, Minority के लोगों को मिलना चाहिए वो नहीं मिली हुए है, इसके बावजूद भी 25-30 लाख लोग जो हैं, हमें सारी देश भर में दिखाई देते हैं तो ये सारा का सारा, 1848 से लेकर, 1956 तक, जो हमारे महापुरुशों के द्वारा संधर शला, उसके बदावलत हमारे पड़े लिखे लोगों को अधिकार मिला इसलिए जिन लोगों को, जिन पड़े लिखे लोगों को ये अधिकार मिला, उन लोगों की जिमेदारी बनती है कि वो लोग जिन महापुरुशों की बदावलत, अच्छा जीवन या पन जीवन जी रहे हैं, मान सम्मान का जीवन जी रहे हैं ये उन लोगों की जिमेदारी बनती हैं, कि वो अपने पीछे रहे हुए जो समाज है, गाउदियात में रहे हुए समाज के जो लोग है उनको उसी तरह का मान सम्मान का जीवन जीने के लिए उपलब दकराने का संगर्च करे ये अपेक्षा अमारे महापुर्शों की थी बाबा सबाम बेटकर की भी पड़े लिखे लोगों से ये अपेक्षा थी कि जो पड़ा लिखा वर्ग उनके अंदोलन के बदावलत पिर्बान हुआ उन लोगों से ये उम्मीद थी उनकी कि वो पड़ा लिखा वर्ग हमारा जो अंदुलन है इस अंदुलन को आगे बढ़ाने का काम करे क्योंकि अंदुलन चलाने के लिए पांच बड़े साद्रों की जरूरत होती है बुद्धी सफसे ज़्यादा जरूरी चीज है बुद्धी क्योंकि बुद्धी के बल पर फैसले लिए जाते हैं जिन लोगों को फैसले सही फैसले लेना आता है वही लोग नेतुरूत्व कर सकते हैं वही लोग अंदुलन को आगे बढ़ा सकते हैं तो पहले नंबर का साधन है बुद्धी, दूसरे नंबर का साधन है पैसा, कुछ लोगों को ये बात समझ में नहीं आएगी, कुछ लोग ऐसा सूचते होंगे कि नहीं, पैसा पहले नंबर का साधन होना चाहिए, पहले नंबर का साधन पैसा नहीं है, पहले नंबर का साधन बुद्धी है अगर बुद्धी हमारे पास है तो हम नेत्रुत्व करने लाइक बन सकते हैं यदि हम नेत्रुत्व करने लाइक बन सकते हैं तो अंदोलन के लिए पैसा खड़ा करने लाइक बन सकते हैं जो बुद्धी जीवी आदमी है जो नौकरी करने वाला आदमी है अगर वो संगटन में आ गया संगटी शेत्र में आ गया तो वो अपने घर में खुटी को कपड़े टांग कर तो नहीं आएगा कपड़े पहन कर आएगा तो कपड़े में पैकेट भी होगा पैकेट पे पैसा भी होगा तो पैसा भी आएगा तो बुद्धी के बाद पैसा यह दूसरा महत्वपुर्ण सादन है जो पड़े लिखे बुद्धी भी लोगों के पास होता है तीसरा सादन है भुनर जैसे मैं यहां माईक पर बोल रहा हूँ तो यहां हर आदमी को अगर यह कहा जाए कि आओ पांच मिनट बोलो तो बोलने के लिए उनको दिक्कत होगी हर आदमी को बोलना नहीं आएगा तो बोलने का हुनर है क्या बोलना चाहिए और ज़्यादा बड़ा हुनर है क्यूं बोलना चाहिए ये और ज्यादा बड़ा हुनर है तो तीसरा जो साधन है, बड़ा साधन है, वो हुनर है और चौता साधन है समय अगर आपके पास आपके परिवार के लिए समय है और अंदुलल के लिए समय नहीं है तो फिर आंदोलन कैसे चलेगा आंदोलन के लिए भी समय होना चाहिए केवल आदमी अपने परिवार में ही सारा का सारा समय लगा दे आंदोलन और संगटन खड़ा करने का काम ना करे और उसके परिवार पर कोई संकटा जाए अत्याचार हो जाए तो उसकी मदद करने के लिए संगटन का है वो अकिला क्या कर लेगा अगर उसके उपर अत्याचार हुआ संगटन चाहिए वो संगटन निर्मान करने के लिए समय की दुरूरत है यह चौता सादन हो गया बाच्वा साबन है श्रम मेनत परिश्रम अगर हमारा बच्चा बिमार हो गया तो हम कभी ऐसा कहते बाजुवाला जो हमारा जो नेबर है उसको हम कहते के बाई साब यह मेरा बेटा बिमार हो गया है उसको जरा हॉस्पिटल में ले जाओ तो वो बोलेगा रहे तुने बच्चा पैदा किया तु इतना भी समय तरे पास नहीं है या इतनी भी मेहनत नहीं करना चाहता यह तु अपने बच्चों को हॉस्पिटल में ले जाओ तो अपना काम है अपना मकसद है उसको पूरा करने के लिए हमें ही मेहनत करनी होगी हमें ही परिश्रम करना होगा कोई दूसरा हमारा काम करने वाला नहीं है हमें करना हो तो ये पांच बड़े साधन है ये पांचों के पांचों साधन पड़े लिखे बुद्धी जीवी वर्ग के पास उपलब्द है जो पड़ा लिखा बुद्धी जी वी वर्ग है उसके पास ये पाँचों के पाँचों सादन है उसके पास बुद्धी है उसके पास पैसा है उसके पास उनर है उसके पास समय है उसके पास अगर मेहनत करना चाहिए अपने मकसद के लिए तो मेहनत कर सकता है तो ये पाँचो साधन उसके पास है इसलिए बाबा सब हम बेटकर ये अपेक्षा करते थे कि ये पड़ा लिखा बुद्धी जीवी जो बर्ग है वो इस अंदोलन को आगे बढ़ाने का काम करे जब उन्होंने देखा कि ये केवल अपने बाल बच्चे और बीबी के बीच में ही अपने परिवार में ही लगा हुआ है और अपने अंदोलन को आगे बढ़ाने का काम नहीं कर रहा है इस वज़े से दुखी होकर बाबा सब हम बेटकर को ऐसा कहना पड़ा कि मुझे पड़े लिखे लोगों ने धोका दे ये बात है तो इसका उपाय क्या है इसका उपाय है पड़े लिखे बुद्धी जीवी वर्ग के लोगों को जो अपेक्षा बाबा सब हम बेटकर की थी कि वो अंदोलन के लिए बुद्धी पैसा हुनर समय श्रम दे ये देने का काम करें ये उपाय अगर ये काम वो करना शुरू कर दे तो फिर ये माना जा सकता है कि वो बाबा सब हम बेटकर को अपिक्षित कारिय कर रहा है अगर वो व्यक्ति साल में एक बार 14 अप्रेल को बाबा सब आम बेटकर का जनम दिन मनाने का काम करे और ये कहे कि मैं तो बाबा सब आम बेटकर का जो उपकार है उस उपकार की उतराई कर रहा हूँ 365 दिन में एक दिन काम कर रहा है 3654 डेज में वो काम नहीं कर रहा है तो कोई अंदोलन निर्मान नहीं होगा आपको जो सविधान में अधिकार दिये उस अधिकार को सविधान में लिखे हुए जो अधिकार है वो अधिकार सविधान आपके घर में लाकर देने वाला नहीं है सविधान में लिखा है मगर वो लिखा हुआ अधिकार के लिए आपके पास संगटित शक्ति चाहिए आपके पास आंदोलन चाहिए वो आंदोलन आपको अधिकार दिलबा सकता है सविधान में केवल लिखे होने से आपको अधिकार मिलने वाला नहीं है वो लेने होगे और उसको लेने के लिए संगटित शक्ति का निर्मान करना हो यह काम हमको करना होगा यह ध्यान हम लोगों को रखना होगा अपने आप सवैधानिक अधिकार हम लोगों को मिलने वाले नहीं है हम लोगों को यह काम करना होगा दूसरी बात जो दूसरा विश्य रखा गया है वो दूसरा विशय है जाती जागरती अंतिम्ता ब्राह्मनवात का भक्ष बनेगी बाबा सब अंबेट करने कानूनी रूफ से सवेधानिक रूफ से चार बड़े शेडूल तैयर किये और उसको सवेधानिक माननेता है ये अमारे बहुत सारे लोगों को जानकारी नहीं है वो मैं बात आपको बता रहा हूँ ये सवेधानिक माननेता है भारत में जितनी अच्छूद जातिया है उनकी संख्या सत्रा सो तीन है ये भी मुझे ने लगता कि ये पड़े लिखे लोगों को पता होगा ये जो जिसके साथ अस्पुरुष्यता का विवार होता है औल इंडिया में उसकी सत्रा सो तीन जातिया है वो सारे जातिया सत्रा सो तीन टुकडे हैं ब्रामनों ने किये सत्रा सो तीन टुकडे ब्रामनों ने इसके सत्रा सो तीन टुकडे किये बाबा सब अम्बेकर ने वो सारे सत्रा सो तीन टुकडों को एक नाम दिया और वो सवैधानिक रुफ से नाम दिया शडूल कास्ट किसी भी शडूल कास्ट के वेक्ति को अगर कोई बाहिया आदमी पूछे कोन हो तो जबाब देता शडूल कास्ट पहले अगर पहले ये बनने के पहले जब पूछा जाता था कोन हो चमार हो जाटव हो बंगी हो बालमीकी हो पहले लोग ये कहते थे अभी जो है वो लोग जो है वो कहते ने शडूल कास्ट तो एक हमारी पहचान सवैधानिक पहचान सवैधान ने ये नाम दिया है शडूल कास्ट शडूल कास्ट नाम की कोई जाति नहीं है ये सतरा सो तीन जातियों का समूह है सतरा सो तीन जातियों को एक नाम दिया 1935 को Second India Act बना ये बाबा सबामबेट करके बदा उलत Second India Act में अंग्रेजों के द्वारा 1703 जातियों को शडूलकास का नाम देने में बाबा सबामबेट कर कामियाब हो गए उसके बाद 42 को बाबा सबामबेट करने शडूलकास सेडरेशन नाम का संगटन बनाया 1703 जातियों का दूसरा है शडूल ट्राइब 801 ट्राइब्स है ट्राइब्स को हिंदी में कहते गन और हिंदी में उसको और एक नाम है जन जाती बगर ये जो ट्राइब है ये एक नहीं है ऐसे ट्राइब्स भी सारे देज भर में 801 है वो सारे लोगों को एक नाम दिया शडूल ट्राइब उसका भी एक शडूल बनाया इकटा किया तीसरा तीसरा तीन सो चालिसवे आर्टिकल के तहट ही तीन हजार साथ सो तरतालिस जातियों को तीन हजार साथ सो तरतालिस जातियों को एक नाम दिया गया O.B.C. ये भी तीन सो चालिस आर्टिकल के तहट ये तीसरा सेडूल समझ रहे हूं? और चोथा सेडूल है माइनोरिटीज ब्रामन की संख्या साड़े तीन परसेंट है मगर ब्रामन को माइनोरिटीज के तोर पर माननेता नहीं है मुसलिम, सीख, इसाई, बुदिस्ट, जैन, लिंगायत इनी लोगों को माइनोरिटीज के तौर पर सविधान ने मानने दादी है ये चार बड़े शेडूल जो है सविधान ने बनाए ये सविधानी कुरूप से बनाए हुए है तो हम ये देखते हैं कि जो 1703 जाती के अचूत है और शडूल कास्ट है वो लोग जब अपनी एक जाती के आधार पर संगटन बनाने का काम करते है एक जाती के आधार पर तो ये एक जाती को जागरत करने का काम जब कोई जाती करती है तो सत्रा सो तीन जातियों की संख्या भारत में अठ्रा पर्सेंट है और एक जाती की संख्या दो पर्सेंट चार पर्सेंट पाच पर्सेंट होगी बहुत ज़्यादा हुआ तो अगर एक जाती का आप संख्यटन बना लोगे जब अठ्रा पर्सेंट जाती को इखटा करके आप सफलता हासिल नहीं कर सकते चुनाओं में अभी अखिलेश यादों को 32 पर्सेंट वोड पड़े 32 पर्सेंट वोड पड़ने के बाद भी बहुमत नहीं मिला एक तालीस पर्सेंट वोड जो है वो बीजेपी को पड़ा इसको 32 पर्सेंट पड़ा 9 पर्सेंट जादा बीजेपी को पड़ा चुनाओं जीत सकते हो जब एक बार दो बार तीन बार चुनाव हर जाओगे तो फिर आप निरास हो जाओगे और सोचोगे यार बीजेपी में जाकर ही अमेले बनाया जा सकता है कांग्रेस में जाकरी बनाया जा सकता है उदर जाकरी बनाया जा सकता है ओ अंतिम्ता क्या होगा आप फिर ब्राह्मनवाद का बख्ष बनोगे तो एक सिंगल जाती का संगटन बनाने से अंतिम्ता आप ब्राह्मनवाद का बख्ष बनोगे यह रेकॉर्ड है इसलिए कम से कम आपको क्या करना चाहिए कम से कम आपको जिससे आपका बहुत संख्यांक हो जाए इतने लोग इखटा करने का काम करे बाबा सब अमबिट कर जब उत्तरपदेश में आए लखनों में और कानपूर में उन्होंने समविलन किया तब उन्होंने ये बात कही कि उत्तरपदेश में जो शडूल काट ट्राइव के लोग थे नहीं तो इसलिए उन्होंने कहा कि कम से कम शडूल कास्ट और बैकवर क्लासेस के लोग इखटा होने चाहिए अब 21% शडूल कास्ट उत्तरपदेश में और 54% वो भी सी अगर ये दोनों इखटा हो जाते हैं दोनों इखटा होते हैं सारा राजनीती का समिकरन बदल जाता है ये बात आप लोगों को ध्यान रखना होगा समझना होगा बात समझा रहा है मैं बाशन कम करता हूँ और बातें समझाने का प्रयाज करता हूँ ताकि बातें आपको समझ में आ जाए जो मुझे समझ में आती है जो बाबा सब आमबिट करने हमें समझाई हमने समझी आपको समझाने का प्रयाज कर रहा हूँ उस तरीके से काम करना होगा एक जाती के बजाए जो जाती का समुह सत्रा सो तीन जातियों का बनाया उसकी संख्या अट्रा परतीशत है और वो भी सी की संख्या चववन परतीशत है दोनों को मिलाओ यह मिलाने का काम करना चाहिए ये बाबा सबंबिट करने कहा बाबा सबंबिट करने क्यूं कहा एक OBC का डेलिगेशन उनको मिलने के लिए गया OBC का 10-11 लोगों का एक डेलिगेशन बाबा सबंबिट कर को लखनों में मिलने के लिए गया और उन्होंने उनको कहा बावा साथ आपके जैसा सफल नेता योग ये नेता चडुलकास के लोगों को मिलने की वज़े से ये 46 की बात है जब वो मिलने के लिए गए कि आपके जैसा सफल नेता चडुलकास के लोगों को मिलने की वज़े से देखो इनको कितने अधिकार मिले है तो हम आपको अनुरोद करते हैं शडूल कास के साथ साथ आप हमारा भी नेतरुत्व करे हमारे पास हमारा नेतरुत्व करने लाइक व्यक्ति नहीं है तो इसी का संदर्ब लेकर बाबा सब अम्बेट करने शडूल कास के लोगों को कहा कि राजनीती में हम भी अकेले चल रहे हैं हमें सफलता नहीं मिल रही है अगर सफलता हासिल करनी है तो शडूल कास्ट और वैकवर्ड क्लासिस के लोगों को इखटा आना चाहिए और एक इखटा आना चाहिए एक मामला है दूसरा है इखटा लाना चाहिए जिसको ज़्यादा समझ में आता है उसको पहल करना चाहिए जिसको कम समझ में आता है वो पहल नहीं कर सकता जिसके बाद ज़्यादा समझदारी हो एक समझदारी की बात तो आप ज़्यादा जानकार होना चाहिए दूसरी बात आप ज़्यादा समझदार होना चाहिए जानकारी अलग बात है समझदारी अलग बात है समझदारी क्या है जिसको जानकारी के अनुसार अमल करना आता है तो माना जा सकता है कि उसके पास समझदारी है जिसको अमल करना नहीं आता है जानकारी है केवल जानकारी से काम नहीं चलेगा समधदारी होना जरूरी है और समधदार आदमी वो जादा होता है जादा समधदार माना जाता है जो समधदारी में अपने समाज को इखटा करने का काम करे और अपने समाज को जो सवैधानी का दिकार है जो मिले हुए है वो दिल्वाने के लिए संगटित शक्ती का निर्मान करे ये काम करना जरू लिए है तो शडूल ट्राइव के भी 801 टुकडे है उसके बाद 3743 OVC के टुकडे है ये सारे टुकडे 6247 टुकडे है आजादी के अंदोलन में ब्रामन लोग ये परचार करते थे बाटो और राज करो ये अंग्रेजों की नीती है बाटो और राज करो डिवाइड एंड रूल बाटो और राज करो ये अंग्रेजों की नीती है ऐसा ब्रामन कहा करते थे तो अंग्रेजों ने हमारे लोगों को बाटा हिंदू मुसल्मान दो टुकडों में बाटा ब्रामनों ने हमारे मुल निवासियों को 6247 टुकडों में बाटा अंग्रेजों ने दो टुकडों में बाटा हिंदू मुसल्मान ब्रामनों ने हमारे लोगों को 6247 टुकडों में बाटा तो आपको बात समझ में आ रही होगी कि अंग्रेज ब्रामनों से ज़्यादा खतरनाक नहीं थे ज़्यादा खतरनाक ब्रामन थे तो हम लोगों को जिन लोगों ने बाटा टुकडों में बाटा तो बाटने से बाटने वाले का फाइदा हो रहा था बटे रहने में हमारा कोई फाइदा नहीं है इखटा होने में हमारा फाइदा है और अगर हम ऐसा काम करते है तो इस देश में बहुत बड़ा परिवर्तन होगा बहुत बड़ी करांती होगी ये करना जरूरी है ये करना आवश्यक है अगर हम ऐसा नहीं करते है और केवल अपने जाती को जागरत करने का काम करते है आज हमारे पास बामसेव के द्वारा भारतमुक्ति मोर्चा के द्वारा भोजन करांति मोर्चा के द्वारा जो सारे देजभर में प्रयास किया गया मैं 18 साल 3-4 मेने का रहा होगा तब मैं नौक्री में लगा 18 साल 3-4 मेने का था जब मैं डिपार्टमेट में नौक्री के लिए गया तो वहाँ V.N. पार्टिल नाम का एक विकति था तो सुपर्वाइजर ने कहा ये वियन पार्टिल है ये छे मैने का आपको ट्रेनिंग देंगे क्योंकि मैं छे मैने का मुझे ट्रेनिंग लेना था सेंटल गवर्मेंट का तो वो वियन पाटिल क्या करता था शाम के 6 बजे तक मुझे सरकारी कामकाज का ट्रेनिंग देता था 6 बजे के बाद बामसेव के मिटिंग को लेके जाता था क्योंकि वो दो-दो ट्रेनिंग देता था सरकार सुपरवाइजर ने उसको कहा है इसको आप सरकार काम का ट्रेनिंग दे दो तो वो मुझे दो-दो ट्रेनिंग देता था एक ट्रेनिंग तो वो देता था सरकारी काम का अज का दूसरा ट्रेनिंग देता था बामसेफ के मीटिंग में वो मेरा सुपरवाइजर था ट्रेनर था तो मैं टाल नहीं सकता था तो मैं धिरे धिरे 18 साल 3-4 मेने के बाद बामसेप के 미टिंगों में जाना शुरू हुआ और जब मुझे ये बात समझ में आई कौन सी बात समझ में आई कि हम समाज का बहुत बड़ा काम नहीं कर सकते तो मैं संगटी तुरुफ से काम करना शुरू किया तो आज मेरी उम्र 65 रनी है तो 46 फोक के लगभग साल हो गए इतने समय से मैं काम कर रहा हूँ और इतने समय से काम करने के आधार पर आज हम लोग ये कह सकते हैं कि शडूल कास के, शडूल ट्राइफ के अदर बैक वर क्लास के और माइनुरिटी के कम से कम 2400 से ज़्यादा टुकडे जोडने में हम लोग काम्याब हुए 2400 से ज़्यादा आप लोग सुनकर हुरान हो जाओगे कि आज 31 राज्यों में 567 जीलों में 4000 से ज़्यादा तैसिलों में सजार से जादा ब्लॉक में और देड़ लाक से जादा गाओं में भोगुली क्षेत्रे में हमारा संगटन हमने फैलाया हुआ है इतने बड़े पैमाने दो हजार में खबड़े साफ का देहांत हो गया और मेरे उपर जिम्मेदारी आई तो उस समय तेरा स्टेट में 140 जिलो में काशिराम जी कहा करते थे कि बामसेफ संगटन फैला है तेरा स्टेट में 140 जिलो में आज 31 राज्यो में और 567 जिलो में चार हजार से ज़्यादा तैसिलों में, बाइस हजार से ज़्यादा ब्लोक में, देल लाग से ज़्यादा गाउ में फैला हो, इतना बड़ा संगटन हो गया है, इतनी विशाल संगटी चक्ति का निर्मान हो गया है, और इतने जाती के टुकडों को हम लोग जोडने में कामिय चटूल ट्राइब के टुकडों को जोडने में कामयाब हो गए, नॉमी ट्राइब के टुकडों को जोडने में कामयाब हो गए, अमबी सी के टुकडों को जोडने में कामयाब हो गए, बाइनॉरिटी के, हमारे पास मुसलिम्स कारे करता है, हमारे पास क्रिच्चन कारे करता ह है अमारे पास Maudhich कारे करता है जयन जो ECST ABC के भैकोमोंड लोग है वो हामारे पास कारे करता है । सीखों के करता यहां सीखों का करता है एक्ष पत्रकार देख रहे हैं आपके सामने ही और अब काल्पन के बात नहीं कह रहा हूं को और लिगायत कारे करता तमाम कारे करता सारे देज़ भर में कारे रख तो इस तरह से इतना बड़ा विशाल संगटन निर्मान करने का काम हम लोग करने में कामियाब होंगे तो मैं ये बात इसलिए आप लोगों को बता रहा हूँ और समझा रहा हूँ इतनी बड़ी संगटी शक्ति का निर्मान हमने किया और इस वज़े से जो हमारा दुश्मन है एस संगटी शक्ति से डरा हुआ है इतनी बड़ी संगटी शक्ति हो गई है शायद कोई भी संगटन हमारे मुकाबले में S.C.S.T. O.B.C. Minority में कोई भी संगटन इतना बड़ा भारत में नहीं है आप लोग सुनकर और हैरान हो जाओगे कि 25 करोड रुपए से जादा नीधी हमारे लोग साल बर में इकटा करते हैं कोई संगटन है हमारे समाज में जो 25 करोड रुपए सारे देजबर में इकटा करता हूँ तेन-चार सो से जादा हमारे होल्टाइमर काम करते हैं सारे देजबर तो इतना बड़ा नेटवर्क सारे देजबर में हम लोग फैला हुआ है जैसे हमारे एक साथी ने कहा वह इसी तरह से विदेशों में भी संगटन अमेरिका में, योरोप में, आस्टेलिया में, न्यूजिलन्ड में, गल्फ में, मिडल इस्ट में कई देशों में, जो भारत के रहने वाले लोग हैं, वो तमाम लोग विदेश में हैं उनके रिष्टेदार यहां बामसित में काम करते हैं, वो वहां काम करते हैं तो इस तरह से एक बहुत बड़ी संगटीच शक्ती का निर्मान हम लोगों ने किया और इस संगटीच शक्ती का निर्मान करने की वज़े से क्या हो रहा है, हमने किसी एक जाती को इखटा करने का काम नहीं किया और अगर किया होता, तो यह बरामनवात का भक्ष बन गई होती हमने शेडूल कास की, शेडूल टाइब की, नॉमिनिक टाइब की, MBC की, OBC की, माइनोरिटी की तमाम लोगों को साथ में भाईचारा निर्मान किया, जहां जहां भी बामसेप, भारत मुक्ती मोर्चा, बहुजर क्रांगती मोर्चा मजबूत है, वहाँ ब्रामन वादी लोगों को फसाद करने के लिए मुसल्मानों के विरोध में आदमी नहीं मिल रहे हैं, आजकल आप लोग देख रहे हैं, फसाद करनी की बहुत कोशिश होरी हैं, हो रहा है, हो रहा है, हो नहीं रहा है, क्योंकि आदमी नहीं मिल रहे हैं, ब्रामन जाके मु इतनी अवकात नहीं है वो तो SC, ST, OBC के लोगों को सामने कर देता है अब SC, ST, OBC को वामन में इश्राम का गुरु मंत्र समझ में आ गया तो वह वह वामन का नहीं सुनता है वामन का सुनता है वामन का पहले सुनता था पहले वामन का सुनता था अभी वामन का सुनता है तो वा पसाथ करने के लिए मैंपावर चाहिए पसाथ करने के लिए A.C.S.T.O.B.C. चाहिए वो मिल नहीं रहा है सारे देजभर में मजजिदों का मामला भूंगे का मामला पूंगे का मामला धाले खड़ा कर रहे हैं मगर हो नहीं रहा है सारे देजभर में कर रहे है कोशिच कर रह हो नहीं रहा है किसी ब्राहमन को मुसल्मानों के बस्ती पर जाके हमला करनी की अवकात नहीं है ये तो S.C.S.T. O.B.C. के लोगों को करते थे इस्तमाल अभी वो इस्तमाल होने के लिए तयार नहीं है इस वज़े से इस वज़े से फसाद हो नहीं रहा है तो मुसल्मानों को भी मैं खाद बात समझा रहा हूँ कि मुसल्मानों को भी S.C.S.T. O.B.C. के लोगों को जगाने में मदद करना चाहिए क्यों? जितना ज़्यादा S.C.S.T. O.B.C. के लोग परामन के जाल्ब से मुक्त हो जाएंगे उतना मुसल्मानों की समझ्चा का समादान हो जाएगा है समझ में? जब एक भी आदमी फसाद करने के लिए उपलब्द नहीं होगा तो मुसल्मान निश्चिंत होके सो सकता है अगर मुसल्मान S.C.S.T. O.B.C. को जगाने के लिए महिनत करेगा कोशिच करेगा तो फसाद करने के लिए आदमी ही नहीं मिलेगा तो मुसल्मान निश्चिंत सो सकता है ने तो रात में मुसल्मानों को सोने के लिए बहुत बड़ी समझ्चा होती है कि पता नहीं सलरा रात में क्या होगा मैं आपको इलाज बता रहा हूँ बिमारी आपको मालूम है मैं इलाज बता रहा हूँ इलाज बहुत ज़्यादा जरूरी होता है तो उस पर हम लोग काम कर रहे हैं और इस वज़े से इस देश में यह जो संगटी शक्ति हमने निर्मान की इस संगटी शक्ति का हम लोगों ने आपको प्रयोग के तोर पर अगर जानकारी चाहिए तो हमने इसका कितनी बड़ी संगटी शक्ति हो गई है तो हमने इसका भारत बंद करने के लिए इस्तमाल किया भारत बंद कोई गली मोहला बंद करना नहीं है कितना भारत बड़ा है भाई 36 राज्य है देश के 36 राज्य राज्य और केंद्र शासित मिलकर 36 स्टेट है अगर काश्मीर से कन्या कुमारी फ्लाइट में जाना है तो कम से कम 5-6 घंटे लगते आप अंदादा लगाओ कितनी भूमी है इतनी जादा भूमी है और इस वज़े से मैं आपको बता रहा हूँ छोटा मोठा देश नहीं है और इस वज़े से जब हम भारत बंद करते हैं तो आपको बताता हूँ उधारन के लिए बताता हूँ पांच मार्च 2019 को हमने 13 पाइन रोस्टर के विरोध में भारत बंद किया 200 पाइन रोस्टर लागू करने के लिए ये रिजर्वेशन का मामला था इस वजे से मुसल्मान इसमें शामिल नहीं हुई के वाले CST OBC के लोग शामिल हो गए तो ये रोस्टर का मामला हल हो गया और नरेंद्र मोदी को पार्लामेंड में कानुन पास करना पड़ा आप जानते हो नरेंद्र मोदी कितना अक्डू आदमी है नरिंद्र मोधी कितना अख्डू आदमी है किसानों की तीनों कानूं पीछे ले लिया मगर एक भी किसानों से बात नहीं की इतना अख्डू आदमी है कानूं पीछे ले लिया मगर बात नहीं की किसानों से इतना अख्डू आदमी है तो इस अखुडू आदमी को हमने मजबूर किया पार्लामेंड में कानुन पास करने के लिए और उसको कानुन पास करना पड़ा तो आप अंदादा लगा सकते हो कितना बड़ा भारत बंद हो गया हो गया हो गया हो तभी तो भारत सरकार ने रिपूर्ट लिया होगा CBIS से रिपूट लिया होगा IB से रिपूट लिया होगा उसके आधार पर तो मानना पड़ा उसको उसके बाद मैं आपको बताता हूँ दूसरा भारत बंद हमने किया 29 जनवरी 2020 को CA के विरोध में CA के विरोध में ये CA कानून क्या है ये जानने के लिए धोड़ा जानकारी आपको देता हो ये आसाम में छोटे लेवल पर इसको लागू किया गया आसाम में CA का कानून छोटे लेवल पर लागू किया गया था 19,48,000 लोगों को नागरिकता के अधिकार से वन्चित किया ये नागरिकता के अधिकार से वंचित करने का क्या मतलब है नागरिकता के अधिकार से वंचित करने से आप नागरिक ही नहीं माने जाते हैं आपको अरेश्ट किया जाता है आपकी सारी संपत्ती सरकार में जमा कर दी जाती है और आपको डिटेंशन कैम्प में जेल नुमा कैम्प में बंद कर दिया जाता है ये काम उन्नीस लाख तालीस हजार लोगों के रेफरेंस में होने जा रहा था उस में मुसल्मान कितने थे? अरे सुनो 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 आपस में लड़ाई यगड़ा मत करो कम से कम यहां मत करो बहाँ जाओ बस्ती में जाके करो यहां कम से कम मेरे पास तो कम से कम इखटा रहो बाकि अपने बस्ती में जाके जगड़ा करो मैं आपको इखटा करने के लिए आया हूँ तो इखटा होने की बात समझो एकटा होने के बात समझा रहा हूँ तो आसाम में जब ये तलवार टांगी गई तो वहां के S.C.S.T.O.V.C. के लोग बामसेफ के लोगों को मिले कि आप हमारी मदद करो तो हमारे लोगों ने कहां कि बामसेफ अभी आसाम में इतना मजबूत नहीं है कि हम आपकी मदद कर सकें मगर बामसेफ मजबूत संगटन है एक आदमी आपकी मदद कर सकता है वो है वामन बेचराम कहा का मिलेगा का दिल्ली में तो उन्होंने कहा कि दिल्ली नहीं है तो हमने जिन्दगी में नहीं देखा तो हमारे लोगों ने उनको लेकर आया, दिली, मेरे मुलागार करवाई, मैंने उनको कहां आसाम की राजदानी गोहाटी में लोगों को इकटा करो, तो लोगों को उन्होंने बड़ी संख्या में इकटा किया, जो परताडित लोग थे, मैंने उनके सामने दो सवाल पूछे, कि ये जो बंगलादेशी घुस पेटियों को भगाने का अंदुलन चल रहा था तब आप लोग क्या कर रहे थे। तो हमारे CSTOBC के लोगों ने मुझे कहा कि जब बंगलादेशी घुस पेटियों को भगाने का अंदुलन चल रहा था तो हम उस अंदुलन में चामिल थे। हमारा ही नमबर लगा दिया ने आरेशेस के लोग विश्व इंदु परिश्यत के लोग बीजेपी के लोग हमारे लोगों के पास आते थे और कहते थी कि ये बंगलादेशी जो मुसल्मान हैं उसके विरोध में ये अंदुलन हैं आप सहबागी हो जाओ तो हमारे एस्टी के लोगों ने उन लोगों को साथ सयूग दिया और जब ये कानून लागू करने का समय आया तो 19,48,000 में 5,00,000 मुसल्मानों को निकाला 14,48,000 एस्टी ओबीजी को निकाला 75% एस्टी ओबीजी को निकाला कि तुम तो भारत के ही नहीं हो जिन ब्रामनों का डिये ने विदेशी है उन लोगों ने स्टी ओबीजी को ही निकालने का मामला जुरू कर दिया असाम में जब मैंने देखा कि ये तो जाला मामला बहुत ही क्रिटिकल है मैंने का ये तुम लोगों के बसकी बात नहीं है अब ये आँस से मेरी समच्चा हो गई है मैं दिल्ली वापस आ गया और दिल्ली वापस आ कर उन्ती जनवरी 2020 को C.A.A. के विरोध में भारत बंद का ऐलान कर दिया मुसल्मानों को लगा आप लोगों को जानकारी होगी कि मुसल्मानों ने दिल्ली में शाहिन बाग अंदोलन शुरू करवाया था शाहिन बाग अंदोलन का नाम अदम है वो इलाके का नाम है शाहिन बाग वहां मुसल्मान रहते थे तो अंदोलन का नाम ही बड़ा शाहिन बाग अंदोलन अब हमारे महरास्टा में शाहिन बाग नहीं है मगर आंदोलन शाहिन बाग ही चल रहा सारे देश भर में शाहिन बाग आंदोलन अब ये शाहिन बाग आंदोलन को पबली सीटी भी अखबार वाले बड़े बैमाने पर दे रहे थे कि ये मुसल्मानों का आंदोलन है और इस कानून की कानून से मुसल्मानों को निकाला जाएगा इसके पीछे बीजे पी आरेसेस की एक सौजिस थी कि S.C.S.T.O.B.C. के लोगों को मुसल्मानों के विरोध में बढ़काया जाए मगर जब हमने सारे देश भर में लोगों को बताना शुरू कर दिया कि इस कानून की वज़े से पांच लाग लोगों को आसाम में निकाला गया और चौदालाग अड़ तालिस हजार S.C.S.T.O.B.C. को निकाला गया जब हमने सारे देश भर में लोगों को बताना शुरू कर दिया तब लोगों को समझ में आया अरे यह तो मामला मुसल्मानों का नहीं है अगर है भी तो यह दूसरे नंबर का है पहले नंबर का मामला तो S.C.S.T.O.B.C. का है दूसरे नंबर का मामला मुसल्मानों का है जब हमने S.C.S.T.O.B.C. के दोरा भारत बंद का ऐलान किया तो मुसलमानों को लगा कि CAA का कानून तो बारलामिन ने पास किया अब ये कानून सारे देजभर में लागू होगा और सारे देजभर में मुसलमानों को निकाला जाएगा इसलिए 29 जनवरी 2020 के आंदोलन में मुसल्मान भी बहुत बड़ी संख्या में सामिल हो गए 5 मार्च 2019 को मुसल्मान सामिल नहीं थे मगर 29 जन्वरी 2020 को मुसल्मान बहुत बड़ी संख्या में सामिल हो गए जब मुसल्मान बहुत बड़ी संख्या में सामिल हो गए तो पहले से भी जादा बड़ा भारत बंद हो गया जब पहले से भी जादा बड़ा भारत बंद हो गया मैं आप लोगों को एकता की बात समझा रहा हूँ कि एकता से क्या हो सकता है वो बात समझा रहा हूँ एक एक जाती समों को लेकर के काम चलने वाला नहीं है वो समझा रहा है तो जब सारे लोगों को हमने एक खटा किया भारत बंद किया तो परणाम क्या हुआ वो पहले से जादा भारत बंद हो गया जब पहले से जादा भारत बंद हो गया तो इसके दो बड़े परडाम हुई C.A.E. का कानून जी सारिसिस B.J.P और विश्वे इंदू परिशत के पहल से बनाया गया था वो कानून अभी तक लागू नहीं हो पाए कितने लोगों को पता है चलो दो तिन लोगों को पता है दो चार पांच दस लोगों को पता है चलो अच्छी बात है वो हमारे लोगों के द्वारा ही बताया गया और उन्होंने सुना होगा तो मालूम हो गया होगा बाकी किसी को पता है नहीं नरिंद्र मूदी ने जो C.A.E. का कानून पास किया वो जब हमने 29 जनवरी बाद 2020 को भारत बंद किया उसके बास से वो कानून कच्रा कुंडी में पड़ा हुआ है इबारत बंद की वज़े से समझ रहे हो अकेले शाहिन बाग वाले अंदुरन कर रहे थे अकेले जैनरे से सुनो बहुत खास बाद बता रहा है समझ में आने के लिए थोड़ा दिमाग आपके पास जो थोड़ा बहुत बचा हुआ है उसका उपयोग करो जो समझा रहा है अकेले शाहिन बाग वाले मुसल्मान जब इस कानुन का विरोध कर रहे थे तो देश में हिंदु मुसल्मान का मामला खड़ा हो रहा है जब हिंदु मुसल्मान का मामला खड़ा होता है तो बीजेपी को फाइदा होता है RSSS को फाइदा होता है विश्व हिंदु परिशत को फाइदा होता है जब हिंदु मुसल्मान का मामला खड़ा हो जाता है तो RSSS BJP को फाइदा होता है तो शाहिन बाग के आंदोलंच से हिंदु मुसल्मान हो रहा था मगर जब हमने SC, ST, OBC के तरफ से पहल की और भारत बंद का एलान किया और मुसलमानों ने साथ दिया तो ये सी, ये स्टी, वो बी सी प्लस मुसलमा भारत बंद हो गया जब भारत बंद हो गया तो शाहिन बाग वाले अंदोलन ने जो कानून का हष्र करना चाहिया था वो नहीं हुआ जब हमने भारत बंद किया तो वो कानून कच्रा कुंडी में जाके पढ़ा शाहिन बाग से तो उनको फाइदा हो रहा था क्योंकि वो केवल मुसलमानों का अंदोलन था और मुसलमानों के अंदोलन से हिद्दू मुसलमान मामला बन रहा था आरेश इसको फाइदा हो रहा था मगर जब S.C.S.T.O.B.C. के लोगों ने पहल करके भारत बंद किया और मुसलमानों ने समर्थन दे दिया तो S.C.S.T.O.B.C. एक तरफ और दूसरे तरफ मुसलमान सारे इकटा आ गए इसका परणाम ये हुआ S.C.A. का कानून अभी भी कच्रा खुंडी में पढ़ा हुआ हो गया है? मुसलमानों को फाइदा हो गया? मुसलमानों को खास तरफ इदर ज़्यादा संक्या नहीं है दस-पांच लोग है दस-पांच मुसलमान है मुसलमानों के सारे लोग 100% मिला कर भी नहीं कर सकते थे 100% मुसलमान इखटा होकर भी जो कर नहीं सकते थे वो हमने कर के दिखा रहे क्योंकि जितने ज़्यादा मुसलमान सडकों पर उतरते उतने ज़्यादा हिंदू इखटा हो जाते आया? समझ में आया? और जितने जादा हिंदू इखटा हो जाते उतना जादा मुसल्मान का संकट बढ़ जाता मैं हिंदूों से निकाल रहा हूँ F.C.S.T.O.B.C. को अलग अब कह रहा हूँ ये हिंदू नहीं है और ब्रामनों को चुनवती दे के कह रहा हूँ कि तुम्हारे कौन से धर्मकरंतों में A.C.S.T.O.B.C. हिंदू लिखा हो है बताओ किसी मुसल्मान को पता नहीं है मुसल्मानों को पूछो तो कहता है A.C.S.T.O.B.C. हिंदू है उसको ये समझ भी नहीं आता कि A.C.S.T.O.B.C. को हिंदू कहिने से मुसल्मान हमें A.C.S.T.O.B.C. के लोग जितने हिंदू बनेंगे उतना संकट मुसल्मानों का बढ़ेगा A.C.S.T.O.B.C. के लोग A.C.S.T.O.B.C. जितने जादा हो जाएंगे उतना मुसल्मानों का संकट बढ़ घत्म हो जाएगा A.C.S.T.O.B.C. टर्म जो है सामाजिक है और हिंदू जो तर्म है वो धार्मिक है जब A.C.S.T.O.B.C. के लोगों को मुसल्मान हिंदू के अकाउंट में जमा करते हिंदू का अकाउंट ब्रामिनो का अकाउंट है तो ब्रामिनो के अकाउंट में हम आप लोग हमें क्यों जमा करते हैं सबीधान ने हमें श्रडुशं कार्ट के नाम पर अदिकार दिया बभी सी के नाम पर अदिकार दिया जब आप यसीऊट्रीव बी-सी हम अिधि करके हिंदू बना हो इसले हमारे अधि खतन मों जाएंगे कि जब हम हिंदू मते तो अधिकार खतम होते हैं अस्जी